कासी के घाटों की सौध स्रेणी जानमी के पश्चिमी तट पर धवल सैल माला सी खड़ी है उनके पीछे दिवा कर छिप चुके शिडियों पर पिविन बेस पूशा वाले भारत के परतीक प्रांत के लोग टहल रहे हैं किर्तन, कथा और कोलाहल से जानमी तट पर चहल पहल है एक जूबती भीड से अलग एकांत में उची सिड़ी पर बैठी हुई बिखारी का गीत सुन रही है आखों के शामने कद्रिशे देख रही है शिर्दर सुन्य था तारा मंडल के बिराट गगन के शमान शुन्य और उदाश सामने गंगा के उस पार चमकीली रेत बिखी थी उसके बाद ब्रिक्षों के हर्याली के उपर नीला आकाश जिसमें पूर्णीमा का चंद्र फीके बादल के गोल टुकडे के सद्रिश अभी दीन रहते ही गंगा के उपर दिखाई दे रहा है जैसे मंदाकिनी में जल बिहार करने वाले किसी द्वैब द्वन्द की नौका का गोल पाल द्रिश्य के स्वक्ष पट के काले काले बिंदू दोड़ते हुए निकल गए युबती ने देखा वह किसी उच्च मंदिर में शे उड़े कपोतों का एक जुन्द था द्रिश्टी फिर कर वहां गए जहां तूटी काट के चौके पर बिवर्ण मुख लंबे असेयत बाल और कोट पहने एक जुबक कोई पूस्तक पढ़ने में निमगन था जुबती का हिर्दय फड़कने लगा वह उतर कर एक बार जुबक के पास तक आई फिर लोट गई सिड़ियों के उपर चड़ते चड़ते उसकी एक प्रोड़ा संगिनी मिल गई उससे बड़ी घवराहट में जुबती ने कुछ कहा और स्वयम वहां से चली गई प्रोड़ा ने आकर युबक के एकांत अध्यन में बाधा दी और पूछा तुम बिद्यार थी हो? हाँ, मैं हिंदू स्कूल में पढ़ता हूँ क्या तुम्हारे घर के लोग यही है? नहीं, मैं एक बिदेसी निशाहाय भी त्यार थी हूँ तब तुम्हें शहायता की अवशक्ता है, जदी मिल जाए, मुझे रहने के अस्थान का बड़ा कष्ट है हम लोग दो तीन इस्त्रियां है, कोई अर्चन नहों, तो हम लोगों के शाथ रह सकते हो बड़ी परसंता से आप लोगों का कोई छोटा मोटा काम भी कर दिया करूंगा अभी चल सकते हो? कुछ पुष्टक और शामान है, उन्हें लेता हूँ ले आओ, मैं बैठी हूँ यूवक चला गया, गंगा तट पर एक कमरे में उजवल प्रकाश फैल रहा था यूवक बिद्यार्थी बैठा हुआ, बयालू कर रहा था अब वह कॉलेज के छात्रों में है, उसका रहन सहन बदल गया है वह एक सुरूची शंपन यूवक हो गया है, आभाव उससे दूर हो गया थे प्रोड़ा परसती हुई बोली, क्यों शैलनात तुम्हारी अपनी चाची का स्मरन होता है नहीं तो मेरी कोई चाची नहीं है दूर पैठी हुई यूवती ने कहा, जो अपनी स्मिर्थी के शाथ बिस्वगहात करता है उसी कौन इसम अनंदिला सकता है यूवक ने हसकर इस ब्यंग कूरा दिया चुप चाप घड़ी का टिक टिक शब्द सुनता और मुह चलाता जा रहा था मन में मनो बिज्ञान का पाठ सोचता जाता था मन क्यों एक बार ही एक बिसे का विचार कर सकता है प्रोड़ा चली गई यूवक हात मूध हो चुका था शरला ने पान बना कर दिया और कहा क्या एक बात मैं भी पूछ सकती हूँ उत्तर देने ही में तो छात्र का शमय बीचता है पूछिए कभी तुम्हारे रामगाम का अस्मरन होता है यूवक की लोल लहरियों में से निकलता हुआ अरूम और उसके स्यामल तट का प्रभात अस्मरन होता है अस्मरन होता है एक दिन हम लोग कार्थिक पूर्णीमास नान को गए थे मैं बाली का थी तुमने मुझे फिसलते देखकर हाथ पकड़ लिया था इस पर शात किस्तिया हस पड़ी तुम लज्जित हो गए थे पचिस वर्ष के बाद जूवक छात्र ने अपने जीवन भर में जैसे आज ही एक आश्चरी के बाद सुनी हो वह वोल उठा नहीं तो कई दिन बीत गए गंगा के स्थिर जल में पैर डाले हुए नीचे की सिड़ियों पर सरला बैठी हुई थी कारूकारे, खचित कंजुकी के उपर कंदे के पास सिक्ड़ी हुई शाड़ी आधा खुला हुआ शीर, बंग की मग्रिवा और मस्तक में कुंकुम बिंदी महिन चादर में सब अलग अलग दिखाई दे रहे थे मोटी पलकों वाली बड़ी बड़ी आखें गंगा की हदय मेशे मचलियों को ढून निकालना चाहती थी कभी कभी वह बीच धारा में बहती हुई डोंगी को देखने लगती खेने वाला जिधर जा रहा है, उधर देखता ही नहीं उल्टे बैठ कर डान चला रहा है, कहां जाना है, इसकी उसे चिंता नहीं सहसा सैलनात ने आकर पूछा, मुझे क्यों बुलाया है, बैठ जाओ सैलनात पास ही बैठ कया, सरला ने कहा, अब तुम नहीं छिप सकते तुम ही मेरे पती हो, तुम ही शे मेरा बाल बिवा हुआ था, एक दिन चाची के विगड़ने पर सासा घर से निकल कर कहीं चले गए, फिन न लोटे, हम लोग आजकल अनेक तिर्थों में तुमें खोचती हुई भटक रही है तुम ही मेरे देपता हो, तुम ही मेरे शर्वस्व हो, कह दो हाँ सरला जैसे उनमादिनी हो गई है, यौवन के उतकंठा उसके बदन पर विख्री रही थी पर्दी का अंग में अंग्रा इस स्वर में मरूर, स्वब्दों में बेद्रा का संचार था शैलनात ने देखा, कुमोदोशे प्रफुलित, सरतकाल के ताल सा भरा, यौवन सरवश्व लुटा कर चर्णों में लूट जाने की योग्य सौंदरी प्रतीमा मन को मचला देने वाला बिभ्रम, धैरी को हिलाने वाली लावने शीला बक्चास्तल के हिर्दय जैसे फ्यालने लगा, वहां कहने ही को था प्रन्तों शैशा उसके मूँशे निकल पड़ा, यह सब तुम्हारा फ्रम है भद्रे मुझे हिर्दय की साथ ही मस्तिस्क भी है गंगा जल छू कर बोल रहे हो, फिर से सच को हो जूबक ने गोधूली मालनी जहनमी के जल में सरला के उजवल रूप की छाया चंद्रिका के शमान पड़ रही है गंगा का उतना अंस मुकुट सद्रिश धवल था उसी में अपना मुख देखते हुए शैलनात ने कहा भ्रह्म है सुंद्री, तुम्हें पाप होगा हाँ, परन्तुबह पाप उन्ने बनने के लिए उस्सुख है मैं जाता हूँ, सरला तुम्हें रूप की छाया ने भ्रांत कर दिया है अभागों को शुख भी दुख ही देता है मुझे और कहीं आश्रे खोजना पड़ेगा शैलनात उठा और चला गया विमुढ सरला कुछ न बोल सकी वह छोब और लज्जा से गड़ी जाने लगी करमशह घनिभूत रात में सरला के रूप की छाया भी बिलिल हो गई थी कहानी अच्छी लगे तू लाइक जरूर करें और ऐसी ही कहानी सुनने के लिए सब्सक्राइब बटन डबाईए